नमस्काम में रवीना में इस निउस लाए में आप सभी का स्वागतें आए देख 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 नजराज के हेडलाइन पर रॉल गानी आमान्वी पार्टी से गट बंदन पर समर कॉंग्रेस ती इन सीटों पर लर सकती हैं चुनाओ तीहार के मचर अफसरों की बनी मुसीबत दो दोसों ने एक साथ मिलकर लगा दी फासी पेड़ से लड़क के मिली लाश अप्खब रिविस्तासे रॉल गान्दी आमान्वी पार्टी से गट बंदन पर समर कॉंग्रेस ती इन सीटों पर लड़ सकती हैं चुनाओ कॉंग्रेस अदेक्ष राउल गान्दी के साथ बैठक के बाद में भी आमान्मी पार्टी के साथ गट बंदन का मुद्धा सुलस्ता दीख रहा पार्टी की सुत्रुक की माने तो मंगलवार सुब दिल्ली के नेताओ के साथ बैठक में राउल गांडी आमादमी पार्टी के साथ गणबंदन पर समत दिखे लेकिन दिल्ली के नेताओ में गणबंदन पर भी समती बनी नहीं दिख रही है तीहार जिल में मच्छर केदियों पर भारी ना पड़ जाए इसके लिए अधिकारियों ने उनकी सुरक्षा की अभी से तैयारी शुरू कर दी है तीहार सहीप, रोइनी और मणोली जिल अधिकारियों को कहा गया है कि मच्छरों पर काबु पाने के लिए सब्यों जेलों में फैंगिंग और बैरक और वाड़ा में मच्छर मारने की दवाय का छिड़का करना शुरू कर दे या फैसला मंगलबार को तीहारजे में अधिकारियों के बीच समन्वाइ बेठ़क में लिया गया है मचर पनपने शुरू हो गए हैं इस वज़े से केद्यों को खासी से परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है दोस्तों ने एक साथ मिलकर लगा दी फासी बाग के पेड में लटके मिले लाश उतरप्रदेश के गोंडा के तरवनगर्ज थाना शेत्र के रगडगंज चोगी अंतरगर्ग बरसाड़ा देहा गाउ में दो दोस्तों ने एकी साथ में पेड़ पर एक साथ फासी लगा कर जान दे दी पुलिस ने बता कि अभी तक इस मामले में कोई जानकरी सामने नहीं आई है दोनों के परिबार वालों से फिलार पुस्ताज की जा रही है गटना सल के पास से शराब की बोटले और अन्य सामन बरामत हुए है फिलार पुलिस इस मामले की जाच में जुटी है तो MLS News Live की खबर देखने के लिए MLS Indy आप आजी प्ले स्टोर से डाउनलोर करे और अमारे चैनल को लाइक सब्स्राइब शेर करना बिल्कुल भी ना भूले तब तक के लिए दन्य बाद